Hey everyone, welcome back. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बटन्स की, ठीक है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको कहा था आपको बटन ऐड करके देखना है और देखना है कि आप बटन ऐड कर पाओगे या नहीं ऐड कर पाओगे। आपको कुछ इस तरह का बटन ऐड करना था अपनी वेबसाइट में, ओके। तो देखते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अगर बटन ऐड करने से पहले देखें तो यहाँ पे जो टेक्स्ट कलर है वो चेंज है थोड़ा, ओके, थोड़ा लाइट है और ये भी प्योर ब्लैक नहीं है, ये जो थ्री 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 वाला ब्लैक है वो है, ओके। तो पहले इन दोनों को चेंज करते हैं। देखिए कलर्स के लिए मैंने यहाँ पे यूटिलिटी क्लासेस बनाई हुई हैं। अगर मैं बात करूँ, देखिए ये देखिए, ये मेरे पास कलर्स के लिए यूटिलिटी क्लासेस हैं, जैसे लाइट हो गया, ब्लैक हो गया और ग्रे हो गया। तो मैं हेडिंग में ब्लैक यूज़ करूँगा और जो पैराग्राफ में उसमें ग्रे यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँ, जहाँ पे एच टू को मैंने क्लास दी लार्ज हेडिंग, वहाँ पे एक और क्लास दे दूँगा। दोनों एच टू में मैं ओल्ट प्रेस करके दोनों एच टू को एक साथ सेलेक्ट कर सकता हूँ, ओके। उसके बाद स्पेस दूंगा थोड़ा सा, उसके बाद एक और एक और क्लास दे दूँगा यहाँ पे मैं, जिसका नाम है टेक्स्ट और ब्लैक, ओके। और मैं दोनों पैराग्राफ सेलेक्ट करूँगा, ये वाला पैराग्राफ, फिर ओल्ट प्रेस करूँगा, ये वाला पैराग्राफ, दोनों पैराग्राफ सेलेक्ट हो चुके हैं। यहाँ पे इसको क्लास दे दूँगा मैं L G, sorry text grey, okay. इतना होने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसको देखिए ये कलर चेंज हो चुका है। अगर अब मैं इसको इंस्पेक्ट करके देखूँ, इंस्पेक्ट, ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है थ्री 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 और पैराग्राफ का कलर भी चेंज हो चुका है five five five. All right, तो हमने चेंज किया। अब बटन की बात करते हैं, ठीक है। तो बटन क्रिएट करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे ए टैग यूज़ कर लेंगे। तो आप अगर आपने नहीं किया तो अब कीजिए ट्राई, इस वीडियो को पॉज कीजिए और बटन लिखने की कोशिश कीजिए, ओके। आई होप आपने ट्राई किया होगा, ठीक है। तो बटन के लिए हम यहाँ पे simple a anchor tag use करेंगे, ओके। और ये जो मेरा बटन है ये about dot H T M L पे जाएगा, about dot H T M L. और इस बटन में जो लिखा होगा वो लिखा होगा मोर, ओके ओके। अब मैं क्या करता हूँ, सेम बटन मुझे चाहिए यहाँ पे, ओके। तो अब देखते हैं कैसा दिख रहा है। अभी सिर्फ ऐसा दिख रहा है, ओके। अभी मेरे बटन का टेक्स्ट साइज़ भी छोटा है अभी, ओके। अब इसमें पैडिंग मार्जिन कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो अब क्या करना है, देखिए अब सोचिए हम क्या कर सकते हैं। देखिए अगर आपको याद हो, हमने बटन के लिए पहले से ही हमने ऊपर अपने इस बटन पे, ये जो बटन है हमारा, ये जो बटन है हमारा हेडर कंटेंट में जो ये बड़े वाला बटन है हमारा, ये इसमें हमने एक क्लास यूज़ की थी B T N class, okay. तो वो बी टी एन क्लास क्या कर रही थी हमारे लिए, देखते हैं।
देखिए ये बी टी एन क्लास क्या कर रही थी, हमारे बटन को इन इन लाइन ब्लॉक में चेंज कर रही थी, उसके बाद बटन को पैडिंग दे रही थी, उसका फॉन्ट वेट बढ़ा रही थी, उसका टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कर रही थी, उसे मार्जिन दे रही थी। ओके, हम क्या करेंगे, same B T N class use करेंगे अपने इस बटन के साथ। ओके, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, जहाँ पे हमने A H ref more button बनाया, यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों के दोनों ए को सिलेक्ट करेंगे और इसको क्लास दे देंगे हम बी टी एन की। ओके, बी टी एन की क्लास थी हमने। ओके ओके, तो अभी यहाँ पे इस देखिए आप, इसका फ़ॉन्ट साइज भी बड़ा हो चुका है और पैडिंग मार्जिन भी आ चुका है। बट यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे एक और क्लास है तो इसको B T N second, B T N for example primary, ठीक है, तो ये ऊपर जैसा बटन बन जाएगा। और इसका मैं अगर मैं टेक्स्ट कर दूँ इसका रेड, ओके, तो ये तो ये देखिए ऊपर जैसा बटन बन गया है, ठीक है। पर यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे को ऐसा बटन नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बी टी एन प्राइमरी नहीं, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, बटन के लिए कुछ और काम करूँगा। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक और बटन के लिए क्लास बना लूँगा जिसका नाम रख लेता हूँ B T N secondary. Okay, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, डॉट बी टी एन, उसके बाद सेकेंडरी। ओके, उसके बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा इस बी टी एन सेकेंडरी क्लास में, तो आप लिखने की ट्राई कीजिए कि आप कैसे लिख पाएंगे अगर आपको बटन कुछ इस तरह का बनाना है। ओके, क्या चीज़ है यहाँ पे, बॉर्डर ही तो है। ओके, तो ट्राई करते हैं। आई होप आपने ट्राई किया होगा। अब देखते हैं इसको कैसे कर सकते हैं हम। ओके, और यहाँ पे जो B T N secondary button है मेरा, इसमें जिस कलर का टेक्स्ट होगा उसी कलर का यहाँ पे बॉर्डर होगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, जहाँ पे मैंने यहाँ पे, अ, ये बी टी एन है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले मैं इसको बॉर्डर दूंगा टू पिक्सल सॉलिड और अपने उसी रेड कलर का, ठीक है, E six E six three nine four six का। ओके, उसके बाद मैं इसको बॉर्डर रेडियस दूंगा, बॉर्डर रेडियस, ठीक है, अगर मैं वन पॉइंट फाइव एम की बॉर्डर रेडियस दूँ तो सही है। ओके, और उसके बाद मैं यहाँ पे इसको, हम्म, जिसका टेक्स्ट कलर होगा वो होगा रेड, सेम रेड, ये वाला red E six four nine three six. Okay, और जो बैकग्राउंड कलर होगा वो रहेगा वाइट। ओके, तो अब देखते हैं। ओके, तो अभी कुछ नहीं हो रहा क्योंकि इस बी टी एन सेकेंडरी को मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे बी टी एन सेकेंडरी, तो अब देखते हैं। तो देखिए ये मेरे बटन बन चुके हैं। अभी मुझे काम करना है गाइस, यहाँ पे ये जो बी टी एन सेकेंडरी है इसको मैं यहाँ पे भी अप्लाई कर देता हूँ।
B ten secondary okay तो यहाँ पे मेरा बटन बन चुका है, आप देख सकते हैं ये बटन बन चुका है। आई होप आपने ट्राई किया होगा। और गाइस एक और चीज़, आप यहाँ पे सोच रहे होंगे कि ये मैंने five one point five M क्यों लिया, ये तो एम एम तो आपको पता होगा क्यों लिया मैंने यहाँ पे, बॉर्डर रेडियस एम क्यों ली। तो इसका मतलब होता है जितना बड़ा टेक्स्ट है, ठीक है, उसका हमने फिफ्टी परसेंट बढ़ा दिया, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपका टेक्स्ट है सिक्सटीन, ठीक है, तो मैंने सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन पिक्सल्स है आपके फ़ॉन्ट साइज़, तो मैंने क्या किया सिक्सटीन, तो अगर मैं टू टाइम्स करता तो थर्टी टू हो जाता, बट मैंने टू टाइम्स नहीं है वन पॉइंट फाइव है, तो कितना हो गया सिक्सटीन प्लस एट हो गया, ठीक है। तो सिक्सटीन प्लस एट कितना होता है ट्वेंटी फोर, तो इसका ट्वेंटी फोर पिक्सल्स की बॉर्डर रेडियस आ जाएगी। तो मैंने कुछ इस तरह से किया, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर पिक्सल्स लिख देता तो अभी मेरा ट्वेंटी फोर पिक्सल्स नहीं, अभी यहाँ पे मेरा जो मोर है इसका साइज़ क्या है, जो, जो मोर लिखा हुआ है इसका साइज़ क्या है, ये देखते हैं, शायद ट्वेंटी टू पिक्सल्स हैं। ओके, तो ये जो मेरा मोर है इसका साइज़ है सिक्सटीन पिक्सल्स का, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं सिक्सटीन, अगर मैं वन पॉइंट फाइव एम लिख रहा हूँ, इसका मतलब है यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ट्वेंटी फोर पिक्सल्स, ओके। तो अगर मैं ट्वेंटी फोर पिक्सल्स लिखूँ, ठीक है, तो भी बिल्कुल सेम चीज़ है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो इसलिए मैं यहाँ पे वन पॉइंट फाइव एम लिख रहा हूँ। और मुझे पता कैसे लगेगा वन पॉइंट फाइव एम से लग, आप इसको बढ़ा भी सकते हो। अगर मैं बॉर्डर रेडियस कर दूँ for example two point five M, तो बॉर्डर रेडियस ये कोने से ही ऐसे, ऐसे आपको कर्व मिलेगा, ओके। तो ये मतलब था इसका बॉर्डर रेडियस का। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा, ठीक है। तो ये हमने बटन क्रिएट किया। Thank you so much guys for watching this video.